Hello friends, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, विश्व में अभी एक युद्ध जैसे हालात बने हुए हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Russia और यूक्रेन के लिए। तो देखिए, आप यहाँ पे देखेंगे कि UNSC में क्या है, अमेरिका एक रेजोल्यूशन लेके आया Russia के खिलाफ, बट Russia ने अपनी वीटो पावर का प्रयोग करते हुए उस रेजोल्यूशन को गिरा दिया। तो देखिए क्या है यहाँ पर news, Russia vetoes UNSC vote on Ukraine war as India, China and UAE abstain. यानी Russia ने अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल किया और भारत, China और संयुक्त अरब अमीरात जो है इसमें भाग नहीं लिया, यानी जो वोटिंग हुई उस वोट में हिस्सा नहीं लिया। तो देखिए इसके क्या मायने हैं, यहाँ पे वीटो पावर क्या होती है, UNSC क्या है, और UNSC में जो भारत एब्सेंट रहा या जिसमें उसने भाग नहीं लिया तो उसकी तरफ से क्या एक्सप्लेनेशन है कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया, ये सब आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। UNSC के बारे में बहुत सारी ऐसी फैक्चुअल चीज़ें हैं जो मैं आपको इस बारे में वीडियो में बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, how many official languages does the UN have? UN की अपनी कितनी Official Languages हैं? तो आप इसमें ऑप्शन है 5, 6, 3 और 1। देखिए अगर आपको इसका ऑप्शन पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो आप इस वीडियो में एंड तक जुड़े रहिए, अंत में मैं आपको इस वीडियो का आंसर बताऊंगा। तो Russia on Friday vetoed a draft UNSC, UN Security Council resolution that demanded Moscow to stop its attack on Ukraine. यानी UNSC में जो एक ड्राफ्ट बनाया गया था, वो ड्राफ्ट क्या था रेजोल्यूशन में कि Russia जो है यूक्रेन पर अटैक जो है अपना बंद कर दे। तो Russia ने अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल किया और उसको गिरा दिया। जो रेजोल्यूशन है that would have asked Russia to withdraw all troops from Ukraine gained 11 votes to 1 against as Russia vetoed it. तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे टोटल जो है UNSC में कितने मेंबर होते हैं, 15 मेंबर होते हैं। 15 में से 11 जो हैं वो इसके पक्ष में थे और एक विपक्ष में था। विपक्ष कौन हुआ? Russia, जिसने इसको खिलाफ वीटो लेके आया। बचे 3, China, India and UAE, इन्होंने क्या है Abstain किया, यानी इस वोट में हिस्सा नहीं लिया है। तो देखिए सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, India abstains from UNSC vote. Bharat क्या है इसमें Abstain रहा है, एब्सेंट रहा एक तरह से मान सकते हैं। तो देखिए रेजोल्यूशन जो co-written by US and Albania था, देखिए उसके फेवर में 11 लोग थे, 11 वोट पड़े, अगेंस्ट में Russia जिसने वीटो का इस्तेमाल किया, और 3 लोग जो है एब्सेंट रहे यहाँ पर, India, China and UAE. तो देखिए जो यूएस एम्बेसडर हैं यूएन में लिंडा थॉमस, उन्होंने क्या कहा, let me make one thing clear, Russia you can veto this resolution. Russia के लिए बोला कि ये चीज़ क्लियर है, तुम इस पे वीटो लगा दो, you can लगा सकते हो, but You can not veto our voices, तुम हमारी आवाज़ों को क्या है बंद नहीं कर सकते हो। You can not veto the truth, सच को नहीं छिपा सकते हो। You can not veto our principles and you can not veto the Ukrainian peoples. तो ये उनका कहना था। तो देखिए यूएन मेंबर्स सिक्योरिटी काउंसिल, अब मैं बात करता हूँ UNSC के बारे में। देखिए UNSC क्या है, UNO जो है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशंस, या जिसको हम नॉर्मली यूएन बोलते हैं, उसके छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स होते हैं। छह कह सकते हैं उसकी संस्था से मिलकर यूएन बनता है। उन छह संस्था में से एक जो है UNSC है, UNSC United Nations Security Council. तो देखिए आप यहाँ पे देख पाएंगे ये UNO है, UNO यूएन जो भी आप बोलते हैं, इसके छह पार्ट्स हैं जिसकी हम आज बात कर रहे हैं। वो आप यहाँ पे देखेंगे सिक्योरिटी काउंसिल है, जनरल असेंबली है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, ट्रस्टीशिप काउंसिल है, ECOSOC economic and social council है एंड सेक्रेटेरिएट सचिवालय है। तो यहाँ पर सिक्योरिटी काउंसिल की बात की जा रही है। तो देखिए जो UNSC है इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूएसए में है। स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी और इसके अभी वर्तमान में कह सकते हैं टोटल सदस्य जो हैं यूएन के अंदर 193 हैं। बात अगर मैं करूं UNSC के बारे में तो देखिए UNSC में टोटल 15 मेंबर्स होते हैं। टोटल 15 मेंबर्स होते हैं। 15 मेंबर्स में जो पांच जो हैं 5 पी परमानेंट मेंबर्स होते हैं और इन पांचों के पास क्या है, वीटो पावर होती है। China, France, Russia, UK and USA. और 10 मेंबर जो होते हैं नॉन परमानेंट होते हैं। ये 10 मेंबर यानी हर दो साल के लिए इलेक्ट होते हैं, हर दो साल बाद चेंज होते रहते हैं। तो अभी फिलहाल वर्तमान में जो ये 10 मेंबर्स हैं ये आपके सामने हैं। Albania, Brazil, Gabon, Ghana, India, Ireland, Kenya, Mexico, Norway and UAE. तो जैसा मैंने आपको बताया, देखिए India, UAE और आप यहाँ ऊपर देखेंगे China, इन तीनों ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया है और जबकि Russia ने वीटो का इस्तेमाल किया है इसमें। अब वीटो पावर होती क्या है, तो अंडर आर्टिकल 27 यानी जो यूएन चार्टर है, जैसे हमारा संविधान है, ऐसे यूएन का जो संविधान है उसके जो अनुच्छेद 27 के अंतर्गत Security Council decisions on all substantive matters require the affirmative vetoes votes of three fifth यानी नाइन ऑफ द मेंबर्स, यानी अगर 15 मेंबर हैं तो उसके तीन बटे पाँच अगर मैं बात करूं तो थ्री फिफ्थ जो मेंबर्स हैं अगर वो कोई चीज़ मान लेते हैं डिसीजन के लिए, तो आप कह सकते हैं कि उसको रेजोल्यूशन के लिए रखा जाता है पटल पे UNSC के या यूएन के। अगर किसी भी एक परमानेंट मेंबर ने, देखिए टोटल 15 मेंबर्स हैं, अगर उन 15 में से किसी भी एक परमानेंट मेंबर ने या तो वीटो का इस्तेमाल कर दिया या एक नेगेटिव वोट बोल सकते हो। वीटो मतलब क्या हुआ, नेगेटिव वोट हुआ, यानी उसके खिलाफ में अगर वोट कर दिया या अपनी वीटो का इस्तेमाल कर लिया। तो वीटो क्या है, एक तरह से आप कह सकते हैं कि किसी के खिलाफ यानी अगर उसने नेगेटिव वोट डाल दिया।
तो वो प्रपोजल जो है प्रिवेंट्स एडॉप्शन ऑफ प्रपोजल, वो प्रपोजल को एडॉप्ट नहीं किया जाएगा, उसको रोकता है। तो देखिए इसी पावर का इस्तेमाल करते हुए Russia ने इस रेजोल्यूशन को रोक दिया यहाँ पर। एज ऑफ फरवरी 2022, तो देखिए अब तक जितने भी वीटोज का प्रयोग हुआ है यूएन में, तो देखिए Russia ने 118 बार वीटो का प्रयोग किया है, यूएस ने 82 टाइम्स, यूके ने 29 टाइम्स, फ्रांस 16 एंड China 17 times. अब हम बात करते हैं कि भाई India ने जो अपना रुख रखा है, उन्होंने बोला कि भाई हमने इसमें हिस्सा नहीं लिया, उसका वजह क्या है वो बताया। तो भारत के जो परमानेंट जो रिप्रेजेंटेटिव हैं यूएन में टी एस त्रिमूर्ति, उन्होंने बताया, एक्सप्रेशन दिया कि भाई ये हमने क्यों बोला। तो India is deeply disturbed by the recent turn of developments in Ukraine. Ukraine में जो हुआ उसकी वजह से परेशान है। We urge all that all efforts were immediate cessation of the violence and hostilities. हम इसके पक्ष में है कि जितना जल्दी हो सके हम प्रयास कर रहे हैं कि ये जो वॉयलेंस हो रहा है इसको ख़त्म किया जाए। No solution can ever be arrived at the cost of the human lives, यानी इंसानों की अगर कह सकते हैं कि ज़िंदगी के ऊपर कोई भी सॉल्यूशन जो है नहीं हो सकता है। We are also deeply concerned about the welfare and security of the Indian community. हमारे वहाँ पे बहुत स्टूडेंट्स हैं, बहुत लोग ऐसे हैं जो यूक्रेन में रहते हैं, तो हम बहुत कंसर्न हैं उनके वेलफेयर और सिक्योरिटी के regarding. The contemporary global order has been built on the UN Charter, international law and respect for the sovereignty and territorial integrity of the states. यानी हम राज्यों की, देशों की अपनी जो सोवरेनिटी है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, उसके रिगार्डिंग जो भी यूएन चार्टर्स हैं उनका सम्मान करते हैं। All members states need to honour their principles of finding a constructive way forward. इसके लिए सबको मिलकर काम करना है। Dialogue is the only answer. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, डायलॉग। डायलॉग क्या है, ओनली सॉल्यूशन है इन सब चीज़ों का, झगड़ों, लड़ाई झगड़ों का, और जो है बहुत ज़रूरी है। It is a matter of regret that the path of diplomacy was given up. देखिए ये एक बहुत बड़ी बात है, दुखद घटना है कि डिप्लोमेसी यानी बात, वार्तालाप का जो रास्ता था वो यहाँ पर छोड़ा गया है और युद्ध की तरफ ये बात गई है। तो ये सब चीज़ें वो थी। तो for all these reasons India has chosen to abstain on the resolution. तो उन्होंने हिस्सा लिया कि भाई हमने इसमें भाग नहीं लेना है, ये वजह थी भारत की। देखिए यहाँ पे China भी एब्सेंट था, यूए भी एब्सेंट थी, तो उन सब का एक अपना सॉल्यूशन है। हालाँकि देखिए भारत पर क्या बहुत ज़्यादा प्रेशर था, यूक्रेन की तरफ से भी काफ़ी मैसेज आ रहे थे कि अगर मोदी पुतिन से बात करें तो कुछ हो सकता है। आप यहाँ पे देखेंगे कि यूएसए की तरफ से बाइडन का भी बात हुई, Russia ने जो पुतिन है उनकी भी मोदी से बात हुई, यानी दोनों तरफ से प्रेशर बराबर था। बट ओवरऑल जो है भारत ने कह सकते हैं कि कोशिश की कि अपना पक्ष इस टाइप से रखे कि ना इस तरफ ना उस तरफ। हालाँकि रुझान साफ दिख रहा है और ये आपको पहले से भी पता था कि Russia की तरफ जाएगा, बट इस चीज़ का जो है ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट जो है यहाँ पर भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखा जा सकता है। भारत ने कोशिश की है दोनों पक्ष को साधने की। अब इसमें कितना सफल हुआ है ये आप समय के ऊपर छोड़ दीजिए, बट अगर मैं आज की बात करूं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर भारत ने अपने पॉइंट को क्लियर कर दिया है और ये पता भी था कि ये आप यहाँ पर Abstain रहने वाले हैं। तो देखिए ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो क्वेश्चन पूछा गया था आपके, तो यूएन की देखिए छः ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, Arabic, Chinese, English, French, Russian and Spanish. तो ये टोटल 6 लैंग्वेजेस हैं जो ऑफिशियल लैंग्वेज की काउंट कैटेगरी में आती हैं यूएन की में। ठीक है, कैसी लगी ये जानकारी आपको ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।